Hello guys, uh, welcome to UAV. और um, this is lecture 5 of our series and uh, today we'll start with Machiavelli. तो जल्दी जल्दी कर लेते हैं, ठीक है ना। ये क्विक रिवीजन सीरीज़ है, आप इसे देख सकते हैं as a context before starting your subject, और you can also watch this series for your revision purpose. Okay, तो स्टार्ट करते हैं। तो हम देखते हैं Machiavelli. हम दो लेक्चर्स प्रीवियस जो हैं, दो फिलोसोफर्स कंप्लीट कर चुके हैं, plato एंड Aristotle. आप देख सकते हैं हमारी प्रीवियस वीडियोस में। ओके, तो हम देखते हैं कि Machiavelli जो हैं वो लेट फिफ्टींथ और अर्ली सिक्सटीन सेंचुरी को बिलोंग करते हैं, ठीक है। Fourteen sixty nine AD to fifteen twenty seven. Basic इनका बैकग्राउंड देख लेते हैं कि भाई ये फ्लोरेंस इटली में पैदा हुए, ठीक है। इनके मेन करियर में क्या है कि एक पॉलिटिकल क्राइसिस आया था जिसकी वजह से इन्हें एक साल जेल में भी रहना पड़ा। और एक बेसिक एक मतलब फेमस टर्म है इनसे एसोसिएटेड कि इन्हें devil's despite devil's disciple and despot tutor बोला जाता है। अब डेविल डिसाइपल और डेस्पॉट ट्यूटर इसलिए बोला जाता है क्योंकि भाई he is the only only kind of philosopher जिन्होंने uh, अपने शिष्य मतलब या फिर अपने प्रिंस को, जो उनका प्रिंस था, उनकी बुक थी, जो अपने रूलर को मतलब जो भी वो रूलर बनाना चाह रहे थे, तो वो उसे सिखाते हैं कि भाई आप को ना पावर का कैसे यूज़ करना है, है ना। You should know कि भाई आप पावर में आ गए हो, आपको लोगों का बिहेवियर आपको पता होना चाहिए, आपको ऐसे प्रिंसिपल्स भी यूज़ करने पड़ सकते हैं कि भाई जो मॉरल नहीं हो, ठीक है ना, इमोरल हो, लेकिन आपको दिखना चाहिए कि वो मॉरल हो। आप अगर एथिस्ट हो लेकिन आपको दिखना पड़ेगा कि नहीं आप रिलीजियस रिलीजन में बिलीव करते हो। तो ऐसे करके इन्होंने चीज़ें दी हैं। हम देखेंगे अभी थोड़ा सा डिटेल में इन्हें आगे चल के। इन्हें फादर ऑफ यूरोपियन सेकुलरिज्म भी बोला जाता है क्योंकि इनके हिसाब से इन्होंने मतलब थ्योरीज दी हैं कि भाई चर्च और स्टेट को ना अलग डोमेन में काम करना चाहिए, इन दोनों को मिक्स नहीं करना है हमें, ठीक है। तो यूरोपियन सेकुलरिज्म के ये फादर भी बोले जाते हैं। इनके टाइम पीरियड में बात कर लेते हैं कि भाई क्या हो रहा था। तो देखते हैं कि भाई इनके टाइम पीरियड में जो पब्लिक लीडर्स थे वो सेल्फ इंटरेस्ट से सेल्फ इंटरेस्ट से ज़्यादा मोटिवेटेड थे कि भाई आ, आ, मतलब अपना करप्शन चल रहा है या फिर लोगों के अंदर मोरालिटी कम है या जो ऑफिसर ऑफिशियल्स हैं उनके अंदर इतना ज़्यादा वैल्यूज़ वाला सिस्टम जो है वो नहीं है। देखते हैं कि भाई जो पोप्स हैं, जो पादरी वगैरह हैं हमारे चर्च में, वो यूनिफिकेशन के ख़िलाफ़ थे इटली के, क्योंकि देखिए जो इटली था ना वो बहुत सारी चीज़ों को फेस कर रहा था। आसपास जर्मनी है, फ्रांस है, है ना, स्पे, स्पेन है, तो ये लोग एक्सपेंड एक्सपेंड हो रहे थे। अब देख रहे हैं कि भाई यहाँ तो सिस्टम पूरा हिला हुआ है, तो ये कह रहे हैं कि भाई हमें यूनिफिकेशन एक सिस्टमेटिक ये मतलब सिस्टमेटिक तरीके से चलने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो ये देखते हैं कि भाई अब ये आसपास के जो वो रूलर्स हैं, जो भी स्टेट है वो एक्सपेंड हो रही हैं और इनके सिस्टम जो है वो अच्छी तरह काम कर रहे हैं। तो वो भी यही चाह रहा था कि यार जो इटली है वो भी यूनिफाइड हो जाए एक अच्छे तरीके से, ठीक है। तो लेकिन जो पोप्स थे वो चाह रहे थे कि नहीं, यूनिफिकेशन नहीं होगा, और वो चाह रहे थे कि भाई चर्च के पास ही आ, मतलब मोस्ट ऑफ द पावर जो है वो कंसनट्रेट रहे, है ना, हमेशा के लिए। आ, मतलब why should they want कि आ, उनकी पावर छीन ली जाए या फिर उनकी पावर डाइल्यूट हो। हम देखते हैं कि भाई मेन जो ऑब्जेक्टिव था उनका Machiavelli का, वो था unification of the entire country एक मोनार्क के अंदर। अब देखते हैं कि भाई जो इन्फ्लुएंस है Machiavelli के ऊपर वो है spirit of Renaissance. Machiavelli is called as child of Renaissance by Laski. ये फेमस स्कॉलर हैं, ये बहुत जगह हम इनका नाम सुनेंगे आगे। तो इन्होंने Machiavelli को बोला कि भाई ये चाइल्ड ऑफ रेनेसा, देख लेते क्यों है ऐसा। तो उन्होंने ही broke the traditional path, मतलब जो एक ट्रेडिशनल जो पाथ चला आ रहा है फिलोसोफर्स का, जैसे हम Aristotle का देखें या फिर plato का देखें, तो जो एक आइडियलिस्टिक थॉट प्रोसेस है या थ्योरीज जो दी हुई हैं कि भाई आदमी को ड्यूटी अपनी करनी है या फिर जो भी एक ट्रेडिशनल सिस्टम चला आ रहा है उसके अगेंस्ट में जाके इन्होंने अनकन्वेंशनल वे देखा कि भाई हम कैसे एनालाइज करेंगे सोशल जो भी सोसाइटी है, जो भी सोशल डोमेन है, पॉलिटिकल जो भी सिस्टम है, उसे कैसे हम आ, अलग तरीके से एनालाइज करें, ठीक है। तो इन्होंने analyse the social and political condition through lens of new reason, ठीक है, पर्सपेक्टिव थॉट। देखते ही advise man to not blindly follow what church advise. वही बात है कि भाई जैसे मैंने बोला कि फादर ऑफ यूरोपियन सेकुलरिज्म मैंने बोला जाता है कि अब अब देखिए जो चर्च है ना, मतलब चर्च कह लो या रिलीजन कह लो, वो रिलीजन जो है वो पर्सनल स्फेयर, मतलब जो लोगों का पर्सनल स्पेस है वो बहुत ज़्यादा इंटीग्रेटेड है, ठीक है ना। तो वो ये चाह रहा है कि भाई आप जो लोग हैं, पीपल हैं, वो अपने हिसाब से काम करें, मतलब रिलीजन को थोड़ा अलग करें और जो भी वो पोप्स आपको एडवाइस कर रहे हैं या तो वो आपको ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है, ठीक है। और और हम देखते हैं कि भाई इनका ये जो टाइम पीरियड है उसी टाइम यूरोप में मतलब जो रेनेसा था वो आया हुआ था और लिटरेचर और आर्ट में रिवाइवल मतलब हो रहा था उस टाइम पर, इसी को रेनेसा बोलते हैं। अब मेजर वर्क्स देख लेते हैं कि भाई द प्रिंस है एक और एक डिस्कोर्सेज ऑन लेवे है। तो एक द प्रिंस में क्या है ना, एक बुक है इनकी, best book for statecraft जिसे हम बोलते हैं, और ये जो बुक है ना, इसमें मतलब बहुत सारी ऐसी बातें की गई हैं कि भाई जो प्रिंस है हमारा उसे कैसा होना चाहिए, उसकी क्वालिटीज़ कैसी होनी चाहिए, उसके अंदर कितना रीज़न होना चाहिए, उसके अंदर आ, मतलब क्या क्या स्ट्रेंथ होनी चाहिए, क्या क्या उसे प्रिंसिपल आने चाहिए अपनी स्टेट को रन करने के लिए। देखते हैं कि भाई वो बात करते हैं कि भाई इमोरल भी हो सकता है उनका प्रिंस कभी कभी, और आयरन हैंड मतलब एक तरीके से स्ट्रॉन्ग डिसीजन वो ले पा रहा है कि नहीं प्रिंस, ठीक है। डिस्कोर्सेज ऑन लिवी में हम देखेंगे कि भाई उन्होंने पहले तो एक मोनार्क का सेटअप किया और बाद में जब डिस्कोर्सेज जब हुए डिलिबरेशन इसकी इनकी किताब में, उन्होंने एक रिपब्लिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का भी सपोर्ट किया है लेटर ऑन, मतलब पीपल को चांस दिया है रेबेल रेबेलियन करने का कि भाई अगर उन्हें लगता है कि गवर्नमेंट फॉलो नहीं कर रही है रूल ऑफ लॉ तो पीपल जो है वो रिवोल्ट भी कर सकते हैं और आ, है ना, जो जो करंट रिजीम है गवर्नमेंट है उसे वो भी कर सकते हैं कि भाई नो कॉन्फिडेंस है हमारा और हम दूसरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चाहते हैं। अब हम देखते हैं कि भाई मेथडोलॉजी है जो Machiavelli की वो क्या है, ठीक है। इसमें देखते हैं कि भाई एक तो है हिस्टोरिकल मेथड। उन्होंने देखा है कि भाई ह्यूमन नेचर है ना वो हमेशा इतिहास में आप देख लीजिए वो चेंज नहीं हुआ है। इतिहास में भी उसकी ह्यूमन की जो समस्याएँ थी वो वहीं थी, नीड्स हैं वो वहीं हैं, अभी भी वहीं हैं। और हम देखते हैं कि भाई जो हिस्टोरिकल जो पर्सपेक्टिव है ना वो उन्होंने इतनी अच्छी तरीके से अपनी थ्योरीज मतलब अपने आइडियाज़ में इंटीग्रेट किया है कि मतलब उन्होंने अपने past, he was he uses past to understand the present. और वो देखते हैं कि भाई psychology and history are better guide to politics and philosophy. मतलब जो फिलोसफी है, जो फिलोसफिकल थियो, मतलब जो जो भी अपने फिलोसफर्स रहे हैं हमारे Aristotle या फिर plato, उन्होंने उसके बाद अब आ, आगे जाके देखा कि भाई साइकोलॉजी और हिस्ट्री वो ज़्यादा मतलब बेनिफिशियल होगी पॉलिटिक्स को समझने के लिए। तो हम कहते हैं कि भाई जो आदमी का बिहेवियर है, ठीक है, उन्होंने बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व किया है। अभी देखते हैं कि भाई वो ह्यूमन नेचर पे क्या बोलते हैं, हम आगे पढ़ेंगे। तो उन्होंने उस चीज़ को ऑब्जर्व करते हुए बताया कि भाई प्रिंस को कैसा होना पड़ेगा, ठीक है ना। तो वही बात है कि आ, मतलब ये सब चीज़ों से जो बिहेवियर जो ऑब्जर्व कर रहे हैं वो एम्पेरिकल मेथड मतलब जो अपना रहे हैं वो, तो हम कहते हैं कि भाई he is father of behaviouralism also. और देखते हैं कि भाई आर्ट ऑफ गवर्नमेंट जो है और थ्योरी ऑफ स्टेट से थोड़ा सा हटके उन्होंने कहा भाई गवर्नमेंट कैसे चलेगी, मोर कंसर्न उनका मतलब थोड़ा इस साइड की तरफ था। और फिर देखते हैं कि भाई देखिए pioneer of behavioralism W T Blum ने बोला है। और अब देखते हैं कि भाई though his ideas narrower than Aristotle but more objective, ठीक है, ऑब्जेक्टिव मतलब प्रैक्टिकलिटी इनकी ज़्यादा थी, ठीक है, कॉमन सेंस पे बेस था इनका। देखते हैं कि भाई इनकी जो भी कॉन्सेप्ट है वो कैसे मतलब ये जो इम्पोर्टेंट टर्म्स हैं इसके हिसाब से कैसे वो सूट करते हैं। तो देखते हैं, बोलते हैं भाई might is right. Might is right कैसे भाई, जो पावरफुल है, ठीक है, इसे ग्रीन कर लेते हैं, जो पावरफुल है, ठीक है ना, तो वही सही है, जिसके पास पावर है, जिसके पास मनी है, वो सही है। एंड जो है जस्टिफाइज द मीन्स। अब भाई जो आपका एंड गोल है, आपने मीन्स कैसे भी किया हो, आपने चीटिंग की हो, आपने इमोरल तरीके अपनाए हो अपने एंड को वो करने के लिए, या कोई भी प्रोसीजर आपने अपनाया हो, इट डजेंट मैटर। अगर आपने एंड गोल आपका अचीव कर लिया है तो it will justify the whole process, ठीक है। हम देखते हैं कि भाई जो पर्सपेक्टिव है Machiavelli का वो क्या है। तो पॉलिटिकल रियलिज्म की अगर हम बात करें तो देखते हैं कि भाई जो भी चीज़ें हैं वो वैसे ही देख, जैसे हम बात करते हैं कि भाई थोड़ा सा पीछे जाते हैं, what is और ऑट टू बी वाली जो बात है, तो वही वाली बात है। ये देखते हैं कि भाई क्या है रियलिटी, क्या है मतलब, और उस, उस बेसिस पर हमें आइडिया में बात नहीं करनी है कि भाई आ, क्या होना चाहिए या फिर लोगों को ऐसा होना चाहिए, फिलोसोफर किंग ऐसा होगा या प्रिंस हमारा मतलब बहुत आइडियलिस्टिक होगा। वो देख रहा है कि भाई लोग कैसे हैं, उसके हिसाब से हमें लोगों को यूज़ करना है, उनके बिहेवियर को यूज़ करते हुए वी हैव टू मतलब we have to come in power. और जब पावर में आप आ जाओ तो फिर आपको सिस्टमेटिक तरीके से स्टेट के लिए काम करना है, है ना, सिस्टमेटिक तरीके से। और आप उसमें सिस्टमेटिक जो तरीके हैं उसमें हम देखते हैं कि भाई कोई भी तरीका हो सकता है, मतलब वो फेवर करने हैं मॉरल तरीकों को भी, लेकिन ये सब चीज़ें वो सिर्फ कर रहे हैं अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए नहीं करना है प्रिंस को, प्रिंस को करना है वो स्टेट के लिए करेगा ये सब चीज़ें, ठीक है। स्टेट की प्राय-, स्टेट को प्रायोरिटी दी गई है यहाँ पर भी। देखते हैं कि भाई जो पॉलिटिक्स की रियलिटी है वो बता रहे हैं वो, और कहते हैं कि भाई politics is struggle for power, मतलब आप पॉलिटिक्स में स्ट्रगल कीजिए अच्छा खासा, और फिर जब आप एक पोजीशन पर पहुंच गए तो बस पावर के लिए मतलब आप लगे हुए हैं, सिर्फ आपको क्या चाहिए, पावर चाहिए। और सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई, ये कह रहे हैं भाई पॉलिटिक्स जो है ना वो एथिक्स नहीं है। जो आप कहते हैं कि भाई एथिकल होना चाहिए पॉलिटिक्स है तो भाई आ, अच्छा आदमी होगा या फिर अच्छी तरीके से काम करेगा, तो कह रहे हैं भाई नहीं, पॉलिटिक्स एक अलग चीज़ है और एथिक्स अलग चीज़ है, उन्होंने अलग कर दिया बिल्कुल। ह्यूमनिज्म में बात करें तो वो कह रहे हैं कि भाई गॉड जो है वो पर्सनल स्फेयर जो है लोगों का उसमें बिल्कुल इंडल्ज हैं लोग। और कह रहे हैं कि भाई जो रिलीजन है और पॉलिटिक्स है तो वो मिक्सअप हो चुका है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। और ह्यूमनिज्म में एक बात की है उन्होंने कि भाई करप्शन जो है वो आ, मतलब बहुत अच्छे लेवल पे चल रहा है चर्च में। अब यहाँ से मेन जो उनकी आइडियाज़ हैं तो उन पे बात करते हैं। हम देखते हैं कि भाई ऑन नेचर ऑफ प्रोफेशन, प्रोफेशन की अगर हम बात करें तो देखते हैं कि भाई उन्होंने बोला है कि भाई पॉलिटिक्स जो है ना वो एथिक्स और रिलीजन से हट के चीज़ है। पॉलिटिक्स को आपको इन्वॉल्व नहीं करना है रिलीजन में, रिलीजन अपने हिसाब से काम कर रहा है, पॉलिटिक्स को स्टेट को चलाना है, है ना। एक सिस्टम अलग है, एक प्रिंस है भाई, वो उस स्टेट को चला रहा है, उसे बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना है, नेबरिंग टेरिटरीज़ हैं, है ना, लोगों की सिक्योरिटी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। चर्च तो एक छोटी चीज़ हो गई, अब चर्च का वो अपने पर्सनल इंटरेस्ट के हिसाब से काम कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि नहीं आ, ऐसा फॉलो करो, ये फॉलो करो, वो अपने हिसाब से बात कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर जो एक पॉलिटिशियन मतलब जो है पॉलिटिक्स है वो स्टेट के लिए काम कर रही है, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि नहीं ये अलग चीज़ें हैं, इन दोनों को आप सेम मत करिए। और बात करते हैं कि भाई प्रिंस को पता होना चाहिए कि भाई बुरा कैसे होना, how to be bad. मतलब इसका कहने का मतलब ये है कि आप उस चीज़ को ऐसे मत देखिए कि भाई पॉलिटिक्स एक प्रोफेशन है और हमें बहुत अच्छी तरह मतलब एक क्या बोलते हैं सीधे तरीके से काम करना है, ठीक है ना। आप आपको काम निकालना आना चाहिए। जैसे हम कहते हैं ना कि भाई अगर घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेढ़ी भी करनी पड़ती है, तो वो वाली चीज़ हो गई कि भाई आदमी को पता होना चाहिए कि कैसे काम निकालना है। वो सीधे तरीके से भी हो सकता है और हो सकता है कि भाई थोड़ा सा उसे दूसरा तरीका भी अपनाना पड़े और वो हो सकता है तरीका सही ना हो, लेजिटिमेट ना हो। फिर हम देखते हैं कि one who sacrifice one who sacrifice what is for what ought to be will not ruin himself but will also bring this destruction to his own people. अब देखते हैं भाई अगर मान लो प्रिंस है ना सिर्फ इसी चीज़ में लग गया कि भाई क्या होना चाहिए, अब लोगों का मोटिव कुछ और है, लोगों का बिहेवियर कुछ और कह रहा है, यहाँ पर लोग किसी और चीज़ के लिए परेशान हैं, लोग कह रहे हैं भाई हमें बेसिक चीज़ चाहिए, मतलब बेसिक नीड्स चाहिए उनके, वो कह रहे हैं कि भाई हमें एजुकेशन चाहिए, हमें हॉस्पिटल्स चाहिए, हमें अपने बच्चों की हेल्थ है, बहुत सारी चीज़ें हैं, वो ये कह रहे हैं। चर्च है, रिलीजन है, वो कह रहे हैं हमारे रिलीजन में इंटरफेयर नहीं करो, ये अलग अलग चीज़ें चल रही हैं। अब प्रिंस कह रहा है कि नहीं ऐसा नहीं है। अब वही अगर हम इसे Aristotle से कनेक्ट करके देखें तो अब वो ये नहीं कह रहे हैं कि हमारे प्रिंस को ऐसा है तुम लोग ना तुम्हारे पास प्रॉपर्टी नहीं होगी, तुम लोग तुम लोग एक टाइप के लोग नहीं हो, तुम लोग ऐसा नहीं है कि एक मैन ऑफ कॉपर है, एक सिल्वर है, एक गोल्ड है, एक रूरल क्लास वाला आदमी है। वो कह रहा है कि ऐसा नहीं कह रहा है कि भाई ये टाइप के लोग जो हैं वो सब प्रोड्यूस करेंगे, ये टाइप के कुछ लोग हैं वो रूल करेंगे, तो वो ये नहीं कह रहा है, है ना, बिल्कुल आइडियलिस्टिक बात नहीं कर रहा है। अगर वो ये करने लगे कि भाई क्या होना चाहिए कि इसमें लग गया ना वो और क्या है, तो मतलब बंटाधार हो जाना है, वो ये कह रहे हैं। One who sacrifice what is, क्या है अगर वो सेक्रीफाइस कर देगा क्या होने के चक्कर में, तो भाई अपने तो वो प्रिंस की जो उसकी स्टेचर है मतलब, और वो प्रिंस बना तो उसकी जो पावर है वो सब तो ख़त्म है ही, और लोगों का भी मतलब जो आपका स्टेट है वो भी ख़त्म ही हो जाना है। तो वो ये कह रहा है कि भाई प्रिंस को ना इमेजिनेटिव वर्ल्ड में नहीं रहना है, उसे रियलिटी में देखना है। जैसे हम एग्जांपल दे सकते हैं कि भाई जो इंडो चाइना वॉर हुआ तो नेहरू ने बोला कि नहीं हमें यूएन में जाना चाहिए, अ, इस, इस चीज़ को लेकर उनका स्टैंड, वो उस टाइम पीरियड की मतलब बात हो रही है। लेकिन वही चीज़ है कि जो रियलिटी में हमें थोड़ा सा टेढ़ा तरीका अपनाना चाहिए था वो नहीं हो पाया। चलिए खैर अब देखते हैं कि one who tries to find goodness in every profession must necessarily come to grief as all people are not so good. अब ये देखते हैं कि भाई अगर आप सोचें कि भाई, अ, जैसे हम लोग कहते हैं कि भाई आप, मैं एक आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे हम पढ़ लेते हैं, कोई आदमी उसने बहुत अच्छी पढ़ाई कर ली, बहुत अच्छी किताबें पढ़ ली और बहुत अच्छा ज्ञानी आदमी बन गया, उसने सब चीज़ें पढ़ी, पॉलिटिक्स के बारे में पढ़ा और कैसे क्या क्या चीज़ें अच्छी होनी चाहिए, अच्छा देश चलाने के लिए क्या क्या अच्छी वैल्यूज़ हैं, सब पढ़ा। अब वो चाह रहा है, अब उसके दिमाग में तो भाई सब कुछ अच्छा है, हो सकता है कुछ दो तीन चार लोग उसके आसपास हैं वो भी अच्छे हैं। अब उन्होंने कहा कि भाई एक पॉलिसी बनाते हैं इस अच्छा होने की बेसिस पर और सबके ऊपर अप्लाई करने की कोशिश करते हैं। अब भाई उसे ये चीज़ पता होनी चाहिए कि भाई ऐसा नहीं है कि सारे सारे लोग पढ़े लिखे हैं, सारे में वही चीज़, सारी वैल्यूज सेम है। वही कह रहे हैं कि भाई कुछ लोग जो हैं वो अलग अलग भी हैं, सबकी क्वालिटीज़ अलग हैं, सबकी नीड्स अलग हैं और सबका आ, मतलब लाइफ को जीने का तरीका अलग है। कुछ हो सकता है क्लेवर माइंडेड हो, कुछ हो सकता है कि भाई उनके दिमाग में करप्शन के बारे में ही चल रहा हो। तो हर हर आदमी ना बहुत अच्छा नहीं है, not so good. तो उसे पता होना चाहिए कि भाई आप अगर गुडनेस देखोगे हर किसी के अंदर कि भाई प्रोफेशन, मतलब आप प्रोफेशन में एक गुडनेस देख रहे हो तो वो चीज़ ख़त्म हो जानी है। तो ये कह रहा है कि आपको देखना है कि आपको चलाना कैसे है सिस्टम को, आप सिर्फ ये गुडनेस के बेसिस पर आपको नहीं रहना है। और देखते हैं कि भाई ये Machiavelli जो हैं वो मोस्ट क्रिटिसाइज फिगर हैं ये पॉलिटिकल इसमें साइंस में। और देखते हैं लेकिन कि ये आयरनी है कि लोग ना इन लोग इन्हें क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं सच बताने के लिए, क्योंकि इन्होंने बिल्कुल प्योर, जैसे कहते हैं ना कि भाई झूठ से ज़्यादा सच कड़वा लगता है, तो वही चीज़ है। तो अगर ये सच बता रहा था वो इतना कड़वा लग रहा है लोगों को कि लोग इन्हें क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं। अब डनिंग एक स्कॉलर हैं जिन्होंने बोला कि भाई it is a paradox that everyone is Machiavellian in politics but no one accept himself to be Machiavellian. तो ये कह रहे हैं कि भाई Machiavelli सब लोग हैं। देखो क्या होता है ना, अब कोई भी आप इंडियन पॉलिटिक्स देख लो या फिर कोई फेमस जो भी स्टेट है उनकी पॉलिटिक्स देखो, तो भाई पावर में आने के लिए जब कैंपेनिंग चल रही है, अब आप वादे कर रहे हो कि भाई आ, हमारे आपके अकाउंट में पंद्रह लाख रुपए आ जाएगा, या फिर हम आपको ये फ्री कर देंगे, हम आपको जॉब्स दे देंगे, आप बहुत सारी चीज़ों के वादे कर रहे हो और फिर आप पावर में आ रहे हो, तो आपने कहीं ना कहीं एक हो सकता है मॉरल तरीका अपनाया पावर में आने के बाद। फिर अभी हम देख रहे हैं कि भाई कुछ लॉज हैं जो कि बिना डेलिब्रेशन डिस्कशन के एक प्रॉपर सिस्टम को बिना फॉलो किए पास किए जा रहे हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। तो आप मैकेवेलियन वाली जो फ़िलासफ़ी है ना, जो रूलर हैं, जो भी रूलर कह लो आप, जो भी लीडर्स हैं, पॉलिटिकल लीडर्स हैं, जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, तो वो अपना रहे हैं, लेकिन वो अपने आप को एक्सेप्ट नहीं करेंगे भाई हम Machiavelli हैं, क्योंकि अगर एक्सेप्ट कर लिया तो फिर वही वाली बात हो जाएगी ना कि भाई ये तो रियलिटी है और वो लोगों को पसंद नहीं आनी है, तो वही चीज़ है। तो ये कह रहे हैं कि भाई इट इज़ अ पैराडॉक्स. और देख लेते हैं कि भाई एक ये बहुत फेमस स्कॉलर हैं जिन्हें हम यूज़ करते हैं काफ़ी जगह, तो इन्होंने बोला है कि Machiavelli thoughts are narrowly dated and narrowly located. वो ये कह रहे हैं कि भाई Machiavelli ना अगर कहीं दूसरी जगह मतलब जन्म हुआ होता उनका, तो उनके थॉट्स जो हैं या उनका पॉइंट ऑफ व्यू है वो डिफरेंट होता। वो इटली में हुए थे जहाँ पर बहुत केओस था, करप्शन था, सिस्टमेटिक एक गवर्नमेंट नहीं थी, और वो चाह रहे थे कि भाई यूनिफिकेशन हो जाए, और उनका टाइम पीरियड जो भी रहा, पॉलिटिकल क्राइसिस आए उनकी लाइफ में, जेल गए, तो बहुत सारी चीज़ें हुई जिसकी वजह से उनका जो थॉट प्रोसेस है वो ये कह रहे हैं कि बहुत नैरो हो गया है। वो मतलब ज़्यादा ऐसे ब्रॉड उसमें पर्सपेक्टिव में सोच नहीं पा रहे हैं, वो सिर्फ देख रहे हैं कि भाई लोग कैसे हैं, लोग ख़राब हैं, या प्रिंस को पावर में आने के लिए कुछ भी करना पड़ सकता है, वो तो कुछ भी कर सकते हैं। तो वो ये कह रहे हैं कि वो अगर वो दूसरी जगह कहीं होते, जन्म हुआ होता उनका, या फिर उनके टाइम पीरियड में अगर चीज़ें नहीं हुई होती हैं ऐसी, तो वो इतना ज़्यादा रेडिकल मतलब नहीं होते, उनका कहने का मतलब ये है। अब हम देखते हैं कि भाई Machiavelli ने आइडिया दिया है स्टेट क्राफ्ट पर। तो जैसे जो प्रिंस मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जो प्रिंस बुक है वो मतलब बेस्ट बुक मानी जाती है स्टेट क्राफ्ट में, तो उसमें बताया गया है कि भाई स्टेट को आपको कैसे रन करना है। अब हम देखते हैं कि भाई आ, आ, उसने क्वेश्चन मतलब आ, किया है प्रिंस को कि भाई कुछ आपको प्रिंसिपल जो हैं वो आपको पता होने चाहिए एक किंगडम को रन करने के लिए। तो वो एक सजेस्ट करते हैं प्रिंस को कि भाई it is better to be fair than love. मतलब आपको इतना अच्छा बनने की ज़रूरत नहीं है कि भाई आप स्टेट में ना आपको सब लोग बिल्कुल ही प्यार करें, ठीक है ना, आपको बिल्कुल फेम नेम ये सब ऐसा नहीं कि भाई आपको सब प्यार करें। तो आपको डर, जैसे अब रशिया का एग्जांपल ले लीजिए, भाई आपको क्या लगता है कि भाई पुतिन को सब लोग प्यार करते होंगे या या तो कहीं ना कहीं थोड़ा डर भी ज़रूरी है, तो जिसकी वजह से आपका थोड़ा सा वर्चस्व जो है वो बना रहता है।
तो पावर के बारे में वो बात करते हैं कि भाई कुछ हार्ड भी तरीके होते हैं, हार्ड पावर भी होती है, सॉफ्ट पावर यूज़ करनी होती है। तो हार्ड पावर मतलब आपने फोर्स का कहने का मतलब यूज़ करना है, लेकिन वो ये नहीं कह रहे हैं कि आप हर वक्त वही कि कुछ भी हो जाए कि लाओ भाई अपना बजूका लाओ, आर्मी लाओ, खड़ी कर दो, उड़ा दो सबको, ऐसा नहीं है। आपको पहले डिस्कशन डेलिबरेशन से काम लेना है, सॉफ्टनेस सॉफ्ट पावर का यूज़ करना है, उसके बाद ही लास्ट ऑप्शन होगा आपका हार्ड पावर का। और अगर आपको मतलब लोगों को प्यार दिखाना है या आपको दया भावना दिखानी है तो वो ये कह रहे हैं कि लोगों को ना एकदम से प्यार मत दिखाओ, लोगों को एकदम से बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज या बहुत ज़्यादा खुश मत कर दो। वो कह रहे हैं प्यार करना भी है तो बहुत धीरे धीरे टुकड़ों टुकड़ों में आपको करना है, तो ताकि उन्हें लोगों को लगता रहे कि नहीं हमारा लीडर बहुत अच्छा है, और जिस जब टाइम आए तो वो आपको हार्डनेस भी दिखानी है, ठीक है ना। जैसे फॉर एग्जांपल भाई मम्मी पापा, ठीक है, बच्चे से क्या होता है, कभी पापा ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं तो मम्मी प्यार करती हैं, मम्मी ज़्यादा गुस्सा होती है पापा मनाते हैं। तो वो हार्ड और सॉफ्ट पावर का एक बैलेंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम देखते हैं कि भाई he was a first to encourage the use of dirty hands in politics. Dirty hands का यहाँ पे मतलब है कि भाई इमोरल तरीके, जैसे मैं बता रहा हूँ आपको स्टार्टिंग से कि भाई वो कह रहे हैं कि भाई अगर आपको इमोरल होना पड़े प्रिंस को तो वो हो सकता है for the interest of state, ठीक है। अब देखते हैं भाई prince should pretend to be moral even he is not. अगर वो मॉरल नहीं है तब भी उसे प्रिटेंड करना पड़ेगा कि भाई आपने सही काम किया है, लोगों को उसे थोड़ा सा आ, कह सकते हैं कि भाई गुमराह करके रखना पड़ेगा। तो उसमें कोई वो ये कह रहे हैं कि गलत बात नहीं है, अगर आप ये कर रहे हैं कि इंटरेस्ट जो है वो स्टेट का इससे फुलफ़िल हो रहा है और स्टेट के लिए वो सही चीज़ है तो वो आप करो, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ लोगों को लगेगा कि अरे नहीं गलत किया इसने, रूलर सही नहीं है, ऐसा नहीं है। तो लोग आ, मतलब एलिगेशंस लगाएंगे, उंगलियां उठाएंगे, लेकिन आपको अपने हिसाब से ही डिसीजन लेना है जो कि इंटर मतलब स्टेट के फेवर में होगा। अब हम देखते हैं कि भाई prince should be conscious of universal egoism. तो एक यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट है यूनिवर्सल ईगोइज्म, ये ध्यान रखिएगा कि की टर्म है जो कुछ आते हैं जो हमारे आंसर राइटिंग में यूज़ होते हैं, तो हमें यूज़ करना चाहिए। और ये कहीं ना कहीं क्वेश्चन भी आ जाए तो ये बहुत फेमस मतलब एक तरीके से आ, हर आ, जो फिलोसोफर जो हम पढ़ेंगे उनमें हर जगह एक ना एक कोई की टर्म उनसे एसोसिएटेड रहता है। हम यूनिवर्सल ईगोइज्म की अगर बात करें तो वो ये कह रहे हैं कि भाई यूनिवर्सल ईगोइज्म के बारे में ना प्रिंस को पता होना चाहिए। अब यूनिवर्सल ईगोइज्म क्या है, तो वो ये कह रहे हैं कि भाई ह्यूमन नेचर जो है ना वो एसेंशियली सेल्फिश है, ठीक है। वो आदमी जो है, एक मैन है, वो अपने से अलावा ना दूसरों के लिए बहुत कम सोचता है। वो हमेशा चाहता है कि भाई मुझे क्या मिलेगा। अगर वो कुछ करता भी है ना किसी के लिए, अगर वो कर रहा है तो वो तब भी इन रिटर्न एक्सपेक्ट ज़रूर करेगा कि भाई मैंने अगर एक्स किया है तो मुझे एटलीस्ट, मतलब अगर उसने दो कुछ किया है तो वो ये कह रहा है भाई वन पॉइंट फाइव तो मुझे रिटर्न में मिले ही कम से कम। तो वो कहीं ना कहीं अगर आप डोनेशन भी कर रहे हो, कहीं ना कहीं कुछ कर रहे हो, तो एक एक होता है कि भाई इकोनॉमिकली है ना, मतलब मटेरियलिस्टिकली आपका हो गया कि आपने किसी की हेल्प कर दी या फिर आप आपको कुछ किसी ने मतलब दे दिया रिटर्न में। और एक होता है कि भाई मेंटल पीस, मतलब जो आप कह सकते हैं कि भाई सोल को आपको खुशी मिले, आपको हैप्पीनेस मिले। तो कहीं ना कहीं अगर आप कर भी रहे हैं ना तो वो सेल्फ इंटरेस्ट की वजह से कर रहे हैं कि भाई मैंने ऐसा किया किसी के लिए तो भाई मुझे खुशी मिल रही है, मैं इसलिए कर रहा हूँ। तो वो कहीं ना कहीं वो ये कह रहे हैं कि भाई एसेंशियली जो आदमी है वो उसका नेचर है सेल्फिश। तो वो ये कह रहे हैं कि भाई अगर वाइज रूलर कोई है तो उसे ऐसी पॉलिसी बना के रखनी है कि भाई लोगों की ना जो मतलब जो उनका जो उनके सेल्फिश जो भी बिलीव्स हैं, जो भी मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनके, अगर वो वो ये कह रहे हैं कि भाई देखो हमने तो रूलर बना दिया है ना, हमने तो रूलर बना दिया, अब हमें आ, क्या बोलते हैं एजुकेशन चाहिए, हमें अच्छी रोड्स चाहिए, और अगर आप नहीं दोगे तो हम तो एलिगेशन लगा देंगे कि भाई आ, आप अच्छी तरह काम नहीं कर रहे हो, या फिर हमें सिक्योरिटी ऑफ लाइफ चाहिए, आ, जो भी फॉरेन इन्वेजन है या फिर कुछ भी हो सकता है आपस में ही जो डोमेस्टिक मतलब जो भी इंटरनल मैटर्स हैं, तो वो सब चीज़ों के लिए, या प्रॉपर्टी है आपकी, या पीपल का ऑनर है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये कह रहे हैं कि वाइज रूलर को ना ऐसी पॉलिसीज़ में काम करना है कि भाई वो जो लोगों के इंटरेस्ट हैं वो एक तरीके से मेंटेन हो के रहें, ठीक है, वाइज रूलर को। अब हम बात करते हैं, हमने यूनिवर्सल ईगोइज्म देख लिया कि भाई man is essentially a selfish being. हम देखते हैं कि भाई ऑन ह्यूमन नेचर की अगर हम बात करें तो देखते हैं कि भाई man is selfish by nature. वो ये कह रहे हैं कि भाई अगर ह्यूमन नेचर पे मैं बात करूं तो वो ये कह रहे हैं कि मैन तो जो है वो नेचुरली सेल्फिश ही है, वो प्राइमेसी देता है अपने इंटरेस्ट को। और दूसरी बात कहते हैं कि भाई वो है फिकल माइंडेड। वो कह रहा है कि भाई उसने अगर आपको ये बोल दिया कि जैसे मान लीजिए आप पॉलिटिकल लीडर लीडर हैं, यहाँ पर आदमी है कुछ, उन्होंने अभी तो बोल दिया कि भाई हम आपके साथ हैं, ठीक है ना, हो सकता है फिर उनके इंटरेस्ट के हिसाब से कोई चीज़ ना हुई हो, ठीक है, तो वो बाद में ना आपके अगेंस्ट भी जा सकते हैं, वो कहेंगे नहीं हम नहीं हैं आपके साथ। तो वो ये कह रहा है कि भाई इन लोगों पे भरोसा मत करना कभी, अपने हिसाब से आपको चलना है, ये लोग हैं फिकल माइंडेड, कभी भी ये चेंज हो सकते हैं, अपने डिसीजन को बदल सकते हैं, और इन्हें कोई कुछ दुख भी नहीं होगा कि भाई मैंने क्या बोला था, हमने क्या नहीं कहा था, उसे कोई मतलब नहीं है। तो ये कह रहे हैं कि भाई prince should always be careful as anyone can betray him, कोई भी उसे बिट्रे कर सकता है। कह रहा है कि भाई मैन का नेचर जो है ना वो कॉवर्ड है, कॉवर्ड है मैन।
नेचुरली, और फियरफुल एंड इनसिक्योर है। तो भाई जब वो कावर्ड है, डरता है वो कि भाई उसकी प्रॉपर्टी ना चली जाए, उसके आ, उसकी लाइफ ना चली जाए, बहुत सारी चीज़ें हैं, और स्टेप नहीं ले पाता है जो उसे करना चाहिए, उसकी ड्यूटी है वो नहीं करेगा वो, लेकिन हाँ एलिगेशंस वो ज़रूर लगा सकता है जो भी पॉलिटिकल रजीम होगी या रूलर के ऊपर। तो वो ये कह रहा है कि भाई prince should convince them that he can give them security. जब भाई वो इनसिक्योर फील कर रहे हैं, जब वो फियरफुल फील कर रहे हैं, तो वो ये कह रहा है कि भाई प्रिंस अगर आप बन गए तो आपको अपनी पावर का ऐसे यूटिलाइज़ करना है कि भाई लोग जो है ना वो सिक्योर फील करें आपके राज्य में। जब लोग आपके राज्य में सिक्योर फील करेंगे तो वो आ, मतलब आप आप पे भरोसा करेंगे और आपको ही हमेशा अपना अंदर से मन से राजा भी मानेंगे, ठीक है। फिर कह रहा है कि भाई मैन is एवरेशियस, मतलब एक्सट्रीमली ग्रीडी होता है जो आदमी होता है, ठीक है। Man is materialistic by nature. भाई एक तो हो गया एवरेशियस कि भाई एक्सट्रीमली ग्रीडी, अगर उसके पास दस रुपये हैं तो वो सोचेगा सौ हों, अगर वो सौ हैं तो वो कहेगा मेरे पास हज़ार हों, तो उसकी ग्रीडनेस कभी कम नहीं होगी, है ना। मटेरियलिस्टिक है कि भाई उसके पास अगर एक कार है तो वो बोलेगा कि मेरे पास भाई दूसरी कार भी होनी चाहिए। अगर उसके पास भाई दस लाख की कार है तो वो कहेगा नहीं यार अब मुझे चाहिए एक करोड़ वाली कार। तो भाई वो मटेरियलिस्टिक भी है, एवरेशियस भी है, तो वो ये कह रहे हैं नेचुरली मैन ऐसा है। तो अब प्रॉपर्टी है आदमी के पास, उसने कहा भाई एक प्रॉपर्टी है, फिर आदमी के पास थोड़ा पैसा है, उसने दो प्रॉपर्टी खरीद ली, तीन प्रॉपर्टी खरीद ली। तो भाई जब तक आदमी की कैपेबिलिटी है और जब तक उसके पास अपॉर्चुनिटी है तो वो अपनी प्रॉपर्टी बढ़ाता ही जाएगा और वो अपने प्रॉपर्टी से बहुत ज़्यादा कनेक्टेड रहता है। कहते हैं कि भाई अगर आ, मतलब आपको रूलर को ना उसकी प्रॉपर्टी, जो आदमी की प्रॉपर्टी है उससे दूर रहना चाहिए, उसकी प्रॉपर्टी नहीं छीननी है कभी। उसकी वाइफ जो है वो भी उसकी प्रॉपर्टी है, उससे भी दूर रहना है। तो वो ये कह रहे हैं कि भाई एक्सट्रीमली ग्रीडी और मटेरियलिस्टिक है आदमी, तो उसकी प्रॉपर्टी को आपको कभी नहीं लेना है। अगर आपको लग रहा है कि भाई ये आदमी मतलब आपके ख़िलाफ़ जा रहा है कुछ है, तो बेटर टू फिनिश हिम, लेकिन प्रॉपर्टी के संग आपकी इसको छेड़छाड़ नहीं करनी है, क्योंकि भाई वो अगर रेबेलियन बन गया तो आपके लिए वो ख़तरा साबित हो सकता है बाद में। अब हम देख लेते हैं कि भाई जो क्वालिटीज़ हैं प्रिंस की वो कैसी होनी चाहिए। हम देख रहे हैं कि भाई prince has to be clever like fox and brave like lion. देखो जब चालाकी वाला वक्त आएगा, जैसे हम देखते हैं कि भाई चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है ना, चंद्रगुप्त मौर्य की अगर हम बात करें तो देखते हैं कि भाई चाणक्य जो थे, ठीक है, चाणक्य जो हैं, जो उनके लीडर थे, तो चाणक्य को ना Machiavelli से कंपेयर किया गया। खैर चाणक्य बहुत पुराने हैं, एंशिएंट टाइम है, Machiavelli तो अभी फोर्टीन सिक्सटीन एटी और चाणक्य रहे बहुत पुराने, चंद्रगुप्त मतलब मौर्य डायनेस्टी के टाइम पर। तो चंद्रगुप्त मौर्य जो उनके प्रिंस थे, उन्हें प्रिंस मिल गया था अपना, ठीक है ना, और उन्होंने उसे ऐसे मतलब आ, सारी आ, मतलब विद्वान बना दिया था कि भाई उसके दिमाग से भी तेज़ और बल से भी वो तेज़, तो सारी उसके पास थी बुद्धि। तो वो यही कह रहे हैं कि भाई आ, प्रिंस जो है उसे चालाकी वाला जो टाइम है तो वो चालाक वाला भी वो यूज़ कर पाए अपना दिमाग, और जब ब्रेवरी वाला टाइम आए कि भाई अब आपको आर्मी लेकर अपनी लड़ाई करनी है और आपको जाना है दुश्मन के सामने, ठीक है, एनिमी के सामने आपको जाना है, तो भाई वो ब्रेव भी होना चाहिए कि भाई वो अपनी तलवार लेके खड़ा हुआ है रेडी, तो ब्रेव भी है जब आप ज़रूरत पड़े, ठीक है। तो he should have reason and courage. और जब देखते हैं कि भाई जब चालाकी वाला टाइम आ रहा है कि भाई अब जब चालाकी से आपको पावर में आना है तो आप जैसे फ्रीबीज़ हैं, प्रोमिसेस, मतलब जो भी पॉलिटिशियंस कर रहे हैं आजकल, तो वो पावर में आने के लिए चालाकी वाला भी यूज़ कर रहे हैं। और जब लायन वाली बात आती है, करेज वाली, रीज़न वाली, तो भाई सर्जिकल स्ट्राइक भी हो जाती है। समझ रहे हैं आप बात को? क्योंकि भाई जो बिहेवियर आदमी का है ना, हमें वो समझना है, उसके हिसाब से हमें काम करना है। और दूसरी चीज़ हमने देखी लिया क्वालिटीज़ में कि भाई प्रॉपर्टी और वाइफ से दूर रहना है पीपल की, और अपनी टेरिटरी को एक्सपेंड करने का सोचना है, ठीक है। जैसे कि कौटिल्य के बारे में मैंने आपको बताया, तो कौटिल्य हैड सिमिलर ओपिनियन। और अब हम देखते हैं कि भाई पावर का मैनेजमेंट कैसे करना है। तो देखते हैं कि भाई it is better for the prince to be feared than to be loved. ये मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि भाई प्रिंस जो है ना, वो ज़रूरी नहीं कि हमेशा मतलब ऐसी कुछ चीज़ों में ही उलझा रहे कि भाई उसे चाहिए प्यार लोगों का, नहीं, प्यार से मतलब नहीं है प्रिंस को, प्रिंस को होना चाहिए डर, ठीक है। प्रिंस का जो है, प्रिंस को अपना डर बना के रखना है लोगों में, प्यार भी अगर करना है तो वो धीरे धीरे करना है, ठीक है। कोल्ड ब्लडेड मैन है वो, प्रिंस को कोल्ड ब्लडेड मैन होना चाहिए। और देख रहे हैं कि भाई between force and love he should prefer force but it should be the last option, ये मैंने आपको बता दिया था स्टार्टिंग में। अब हम देखते हैं कि भाई Machiavelli का रिलीजन के ऊपर क्या पॉइंट ऑफ व्यू है। तो वो ये देख रहे हैं कि भाई जो मतलब आ, कोई भी गोल है ना, वो सुपीरियर नहीं है नेशनल इंटरेस्ट के ऊपर। मतलब आपका अगर रिलीजन है तो भाई वो अलग है, वो तभी वो स्टार्टिंग से उनने रिलीजन को और स्टेट को जो फंक्शनिंग है वो सेपरेट कर दिया था। उन्होंने कहा कि भाई national interest is the most superior. तो बात यह है ना कि अगर वो प्रिंस को भी इतना ज़्यादा पावर दे रहे हैं या फिर प्रिंस को इमोरल होने की बात करें, तो वो सिर्फ ये कह रहे हैं कि अगर प्रिंस होगा भी ना इमोरल, तो वो अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए नहीं हो रहा है, वो हो रहा है कि interest of the state, interest of state की बात यहाँ पर की जा रही है। पूरा जो भी काम करना है प्रिंस को वो स्टेट के इंटरेस्ट में ही करना है। तो no goal is superior to interest. Political actions are to be judged by political standard rather than ethical standard. वो ये कह रहे हैं कि भाई पॉलिटिकल जो भी चीज़ें होंगी तो वो ज़रूरी नहीं कि भाई आप चर्च के इन्फ्लुएंस में आके या फिर जो भी लोग चाह रहे हैं रिलीजन के इन्फ्लुएंस में आकर आप पॉलिटिकल जो भी सिस्टम है आप उसे जज कर रहे हो या फिर उसमें इंटरफेयर कर रहे हो। कह रहे हैं नहीं भाई, पॉलिटिकल एक्शंस जो है ना वो प्योर पॉलिटिकल हैं, ठीक है, और रिलीजियस जो आपके एक्शंस हैं, सेंटिमेंट्स हैं, आपको उसे अलग रख के ही काम करना है आगे। तो देखते हैं इसका थोड़ा सा एवोल्यूशन कि भाई he was against the church as it was corrupt, क्योंकि भाई वहाँ पे करप्शन था, वो पोप्स जो थे वो करप्शन कर रहे थे, तो वो ये कह रहे हैं कि भाई चर्च के अगेंस्ट थे। Church was, uh, interfering, church was interfering approach towards religion, ठीक है। और religion should not use the prince but prince should be in opposition to use religion for national interest, ठीक है। तो यहाँ पर जो रिलीजन के ऊपर जो है बेसिक चीज़, जब भी आपको आंसर लिखना होगा तो आपको ये की टर्म जो है वो डालना है कि भाई यूटिलिटेरियन अप्रोच था उनका रिलीजन के ऊपर, कि भाई रिलीजन में उन्होंने ये बोला है कि भाई रिलीजन जो है ना वो प्रिंस को यूज़ करे कि भाई मतलब जैसे प्रिंस को यूज़ करने का मतलब क्या है भाई, रिलीजन जो भी एक चर्च है मान लो, तो अब उनके जो चर्च में जो क्या काम ही तो काम तो लोग ही कर रहे हैं जो पोप्स हैं, अब उनके कुछ आइडियाज़ हैं, उनके कुछ बिलीव्स हैं, वो चाह रहे हैं कि भाई वो स्टेट जो है पीपल हैं वो जो फॉलो करें। कैसे फॉलो करेंगे? प्रिंस के थ्रू। तो वो ये कह रहा है कि नहीं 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 ऐसा नहीं करना है। वो ये कह रहा है कि भाई प्रिंस को जो भी, प्रिंस के जो आइडियाज़ हैं, प्रिंस के जो स्टेट के लिए बिलीव्स हैं, प्रिंस को कुछ काम कराना है, तो वो कह रहा है कि वो रिलीजन को यूज़ करेगा ताकि जो रिलीजन में आदमी भरोसा करता है तो वो इनके थ्रू बात को अपनी मनवा सके, फॉलो करा सके सिस्टम को, ठीक है। और अब देख लेते हैं यहाँ पर फॉर्च्यून पर बात कर लेते हैं। तो देखते हैं कि भाई ऑन फॉर्च्यून पर जैसे कि मतलब लक, तो like women embrace, embraces brave man, fortune also favours the brave. तो मतलब Machiavelli को वो कह रहे हैं कि भाई ब्रेव रहने की ज़रूरत है। वो ये कह रहे हैं कि भाई अगर ब्रेव रहोगे तो जो जैसे ब्रेव मैन को वुमेन एम्ब्रेस करती है, ऐसे ही कि जो फॉर्च्यून है वो भी जब आप ब्रेव हो तो आपके साथ में लक भी होगा। अगर बाई चांस कभी अनलक आ भी जाए, कुछ डिज़ास्टर आ जाए, तो ऐसा नहीं है कि भाई आप समझोगे कि अरे मेरा अनलक, मैं तो अनलकी हूँ और सब ख़त्म। अगर आप ब्रेव हो तो वो जो सिचुएशन ख़राब वाली आई हुई है आप उसे कन्वर्ट कर सकते हो अपने फेवर में, ठीक है। तो even the prince acquired all the qualities, there is no guarantee that he will be successful. मतलब अगर उसने सारी क्वालिटीज़ कर भी ली तो ऐसा नहीं है कि भाई वो परफेक्ट स्टेट, अ, जो है वो बना ही लेगा या फिर कभी कोई दिक्कत आएगी नहीं। भाई डिज़ास्टर है, नेचुरल डिज़ास्टर है, या फिर कभी कोई दूसरी, अ, इन्वेजन हो गया, अ, फॉरेन इन्वेजन हो गया है, आसपास की टेरिटरी एक्सपेंड कर रही है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो वो ये कह रहा है कि भाई ऐसा नहीं है कि आपको अनलकी फील करना है, अनफॉर्चुनेट नहीं है, आपको फॉर्च्यून में कन्वर्ट करना है अनफॉर्चुनेट चीज़ों को, ठीक है। Bad time can strike anyone. Wise prince होगा तो भाई वो प्रायर अरेंजमेंट करके रखेगा, जो भी लॉसेज हैं उसके आगे होने वाले उसे मिनिमाइज़ करने के लिए। अब देख रहे हैं कि भाई if prince will face this time with courage, अगर वो करेज से और ब्रेवरी से इन सब टाइम को फेस करता है तो भाई वो बैड टाइम को अपने फेवरेबल टाइम में कन्वर्ट कर सकता है।
और अब थोड़ा सा जल्दी से एवेल्यूएशन देख लेते हैं और ये प्रिंस का सॉरी Machiavelli को, Machiavelli का यहाँ पर थ्योरी को ख़त्म करते हैं। और अब देखते हैं एवोल्यूशन में कि भाई एक तो देखो Machiavelli marks a beginning of new age in political science, ठीक है। देखो आइडियलिस्टिक जो थॉट प्रोसेस स्टार्टिंग से चला आ रहा था बहुत पहले, plato बहुत पुराने हो गए, ठीक है, Aristotle भी बहुत उनका टाइम पीरियड बहुत पहले का है। अब Machiavelli थोड़ा सा एक तो उनका टाइम पीरियड, ठीक है, फिफ्टीन सेंचुरी, लेट फिफ्टीन बोल सकते हैं, मिड फिफ्टीन और अर्ली सिक्सटीन सेंचुरी के बीच का, तो मॉडर्न टाइम पीरियड है। तो यहाँ पर थोड़ा सा साइंटिफिक टच और कॉमन सेंस, बिहेवियरलिज्म, जो ये यूटिलिटेरियन अप्रोच, यहाँ से ये सब चीज़ें थोड़ा सा आने लगी। तो गवर्नमेंट कैसे चलनी चाहिए, जैसे आर्ट ऑफ गवर्नमेंट के ऊपर उनका ज़्यादा कंसर्न था, तो ये सब चीज़ें थोड़ा आने लगी। तो Machiavelli को क्या है ना, mark the beginning of new age in political science. इसे फादर ऑफ रियलिज्म भी बोला जाता है कि भाई उनने इतना ज़्यादा रियलिटी के ऊपर बात कर दी है, पॉलिटिकल रियलिटी, वो उन्हें फादर ऑफ रियलिज्म भी बोला जाता है। और ये हमने देख लिया कि भाई preferred what is for what over what ought to be. According to professor, ये मैक्सी प्रोफेसर हैं, इनके अकॉर्डिंग क्या है कि भाई his passion for the practical as against the theoretical undoubtedly did much to rescue political thought from the scholastic obscurantism of the middle age. मतलब वो ये कह रहे हैं कि भाई जब उन्होंने अपना प्रैक्टिकल अप्रोच दिया तो जो पुराने मतलब स्कॉलर जो भी मतलब अपने आइडियाज़ दे रहे थे फिलोसफिकल टर्म्स में, वो थोड़ा सा साइडलाइन हुए। तो यहाँ से जो एक दूसरे प्रैक्टिकल अप्रोच की तरफ एक दरवाजे खुले और वहाँ की तरफ लोगों ने फिर स्टडीज़ करना चालू किया। और he does not prefer rule of nobles और फ्यूडल लॉर्ड्स, मतलब फ्यूडल लॉर्ड्स को उन्होंने टर्म किया है कि भाई ये पैरासिटिक क्लास हैं, तो नोबल जो लोग हैं फ्यूडल लॉर्ड्स हैं उनका रूल नहीं करना है। प्रिंस बनाया उन्होंने तो वो दूसरे तरीके से बनाया, जो हम देख चुके हैं। ये नॉवेल्स को वो नहीं करते हैं भरोसा नॉवेल्स के ऊपर। फ्यूडल लॉर्ड्स को उन्होंने एक टर्म दिया है पैरासिटिक क्लास। तो गाइज़ यहाँ पर हमारा Machiavelli ख़त्म होता है। अम, इसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट स्कॉलर को स्टार्ट करेंगे। और ठीक है गाइज़, थैंक यू। तो please like share and subscribe अगर आपको अच्छा लगा हो ये सेशन, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay guys, thank you. Please subscribe UPSC aspirant vision. Okay, thank you.